आज हम मकर संक्रान्ती स्पेशल दिल की पुरियां बनाने वाले मकर संक्रान्ती के दिन आप यहां रेसीपी को जरूर ट्राइ करें और कमेंट करें आज हम मकर संक्रान्ती स्पेशल रेसीपी तिल की पुरियां बनाएंगे चलिए दोस्तों शुरू करते हैं मैंने यहां पे देड़ तप गिंहूं का आता बारिक चुन में से चालते लिया हूं थोड़ा सा नमक एक चमच बिल्मा तेल हम आजे को मेडिया में प्लाइंगों थोड़ा सा तेल डाल के आज़को मकर संक्राइब प्लाइब करेंगों तुमाते को रिष्क में रखेंगों पत-पत हमारा चुरी का मसाला क्यार कर लेंगे मसाला के लिये माने आपे मिस्टीन जार लिया है जार में बुने हुए आदा कप मुन कली डाल रहेंगों प्लेक कप बुने हुए तिल अब हम इसे पीस लेंगे तिल और मुन कली बारिक हो गए अब हम इसमें गुल डालके फिर से पीस लेंगे गुल को हम जरूरत के अनुसार डाल लेंगे अब हमारा तिल का मसाला एडी में हम इसे एक बावल में निकाल लेंगे एक छोता सा गोला ले लेंगे अब हम आता लगा लेंगे थे खोशी प्रिस्टोल इस पर लेंगे अब हम एतिल का सबस्की बहर लेंगे जितना आमने गेहूं का अटे का गोला लेया था उतना ही बरना है आमको तिल का मसाला एडी इस तरह से इसके टैक कर लेना है इस तरह से टैक कर लेना है अच्पूर से ताकि हमारा कि रिता स्टॉप बाहर ना आए अब हम आटे में दस्ट पर लेंगे छोटे-छोटे से नाट लेंगे मिडियम साइज के जादा पतला वी नहीं जादा जाडा वी में देलना है अब अब हम इसे सेट लेंगे अमारा तवा भी गरम है थोड़ा सा तेल डाल लेंगे बार में डालने के जब लोटने है पेली बारे डाल लेंगे तेल को फोड़ा सास्टे कर लेंगे बाती हमारा तेल को पुरिंगे अबांच पिल्चित लेंगे डाल लेंगे दोनो तरस के अच्छिस सेट लेंगे मिडियम साइज के लेंगे आने को प्लावन कर लेंगे बना कर जार कर लेंगे ऊच्छिस कर दो कर लेंगे छला कर दो तू को पुरिंगे पुरिंगे प्लावन तेल हमारे तिल के पुरियां रेडी हैं आप इसे दो से तीन दिन तक स्टोर करके तिल के पुरियां को एंजोई करें लाइन, कर वाग्यब करें के तितetiा हैं आप पुरियां कार मानला पुरियां को पुरियां किया थे जाद करेंग समी EXT रिक हएए जाद करें पुरियां को तसा हैं, फसीयाद लुल हसे दितया देखर मियां जाएनी यादник काव sa जह बहता ही ए दूएरी है करते हैं यह कर दो यह करता है और नहीं है इसपस्सपर